Hello friends, Radha kitchen tadka में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ जीरा आलू बनाने की रेसिपी। ये नवरात्रा स्पेशल है और बहुत ही आसान सी जल्दी बनने वाली रेसिपी है। तो आइए शुरू करते हैं जीरा आलू बनाना। व्रत के लिए आलू जीरा बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है आठ छोटे साइज के उबले हुए आलू, एक हरी मिर्च और अदरक, और यहाँ मैंने ली है थोड़ी सी मूंगफली। ये कच्ची मूंगफली है। जीरा आलू बनाने के लिए हम पहले आलू को कट करेंगे। आलू को मैंने कट कर लिया है। अब हम मूंगफली को ड्राई रोस्ट करेंगे। गैस पर रख दी है मैंने कढ़ाई और अब इसमें डालेंगे मूंगफली। एक मिनट के लिए इसे ड्राई रोस्ट करेंगे, इसे ज़्यादा नहीं भूनना। एक मिनट हो गया है, हमारी मूंगफली भुनकर तैयार है। इसे हम निकाल लेते हैं। अब कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी। व्रत वाले आलू देसी घी में ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अगर आप ऑयल खाते हैं तो आप ऑयल भी डाल सकते हैं। घी गर्म होने के बाद हम डालेंगे जीरा। आधा छोटी चम्मच जीरा लिया है। जीरा भुनने के बाद हम डालेंगे हरी मिर्च और अदरक, जिसे हमें बारीक काट लिया है। मीडियम फ्लेम पर एक मिनट तक हरी मिर्च और अदरक को भूनेंगे और हरी मिर्च भुनने के बाद इसमें जाएगा आलू। आलू को भी मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। और अब मैं इसमें डालूंगी हाफ टी स्पून सेंधा नमक, जो हम व्रत में खाते हैं। One fourth teaspoon black pepper powder, काली मिर्च का पाउडर। अगर आप व्रत में खाते हैं काली मिर्च तो आप डालें, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अगर आप हरी मिर्च खाते हैं व्रत में तो हरी मिर्च ही डालें, और अगर आप हरी मिर्च नहीं खाते हैं तो आप काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भूनेंगे इसे।
मैंने इसे चार मिनट भून लिया है और अब इसमें डालेंगे मूंगफली। एक मिनट और इसे अच्छे से भूनेंगे। पाँच मिनट भूनने के बाद हमारा आलू तैयार है सर्व करने के लिए। तो आइए इसे सर्व करते हैं। ये तैयार है हमारा जीरा आलू खाने के लिए। तो इस नवरात्रे ज़रूर बनाएं जीरा आलू और आपकी रेसिपी कैसी बनी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। Thanks for watching.